Hello students, good time to all, I am Chandan Kumart Radhan, welcome to the channel, Chandan Physics. In this video, we are going to discuss Hamilton's Principle. Let's begin. Hamilton's Principle कु अती सहजरे बुधिवाप आईं, आमकु एक उदाहरा नर सहाच्याने बागु पडिवाँ. मनकर आमें गोटे डाइनामीकल सिस्टम को कंसीडर करूँ छे, उडाइनामीकल सिस्टम किछी भैई पारे, एई कंडिशन रे मनकर जाने भ्यक्ती गोटे बाल कु उपर कु फोपाला, ते बाल रो उडे प्रोजेक्शन है बा, उडे निधिस्ट गति पथरे से बाल टी गति क करीवा, तुदि आमें तक्कु ग्राफिकाली शो करीवा, टाइम सांगरे से बाल रो गति पथरे केमीती हे उची, X-axis रे, टाइम, Y-axis रे, से इडिनमिकल शिस्टम रो, एक कॉंडिशन रे, से बाल रो गति पथरे, पुदिशन, रो पुदिशनाब से बाल रो, आईमें, से बाल रो गति पथरे, से बाल रो टी ट कॉंडिशनाब T1 रे यह पोजिशन रे थाए आप्टर सम टाइम अगरा बाल टी रे बहल भाबर रे गती करी यह पोजिशन रे पहुंच ला तो पर टाइम T2 रे बाल रा पोजिशन रे यह रहला इटा है जी बाल री अक्ट्री गती करी अगरा पॉशिबुल गती पहारे बल्डी एई पाथ मद्य फ़लो कोरी पारे एई पाथ फ़लो कोरी पारे एई पाथ फ़लो कोरी पारे एई पाथ फ़लो कोरी पारे इस इद आक्च्वाल पाथ आक्च्वाल पाथ प्रिंसिपल अनुषारे अमें से बाल रा गती पथर रा अक्चुल पाथ जानी परिवाई Jetzt you come to now . According to Hamilton's principle the principal states that the motion of a dynamical system from time t1 to time t2 between two points is such that the line integral a is equal to integration over t1 to t2 nd is stationary for the actual path प्रकार डिनमिकल सिस्टम रो मोशन रो अक्ट्वल पाथ महीं यह लाइन इंट्ग्राल्टी महलु स्टेश्योनेरी आशिवा कॉन से लाइन इंट्ग्राल इटा उची था आक्ट्वल पाथ मनें जैंजयो आ मध्यारो ज्यकूनसी गोट्टे पोईंट्को कोंसिडर करिवा एई पोईंट stress एहई पोईंट stress थार गोट्टे लाइग्रा Χञ्फीयान आसिवा औनने कोट्ट्टी पोईंट्रेrée Eyh लाग्रांजयन different अशिवा, अन्यों कोट पॉएंटरी, लाग्रांजयन मद्यो different अशिवा, लाग्रांजयन का ओना से system भाह, इस kinetic energy minus potential energy, kinetic energy, potential energy difference का में कऊचे system भा, लाग्रांजयन, पौटिकुलर यह पाथ पाईंं, विभिणार प्रकार पॉएंटरी, लाग्रांजयन different अश टाइम सांगरे मल्टिफ्लाई करीकी विदिन ए पर्टिकुलार लिमिट टाइम T1 नुँ T2 कु इंटिग्रेट करता बार तवे आमें गोटे भ्यालू पाईबा जेतु एनर्जी टाहँची गोटे स्कालार लाग्रांजियान कानेटिक एनर्जी मानस पोटेंचल एनर्जी लाग्रांजियान ल इस इक पल टू कानेटिक एनर्जी मानस पोटेंचल एनर्जी ल इस इक पल टी मानस भी आणड एस जाको हमें का हुचे आक्षन एस इस काल्ड आक्षन और दा कुमादी हमें कहीं परिभाया है दा इस आक्षन इंटेग्राल आक्षन इंटेग्राल जीमा आक्षन इंटेग्राल रा दाइमेंशन दा केते आशिवा एनर्जी इनर्जी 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 इनटो टाइम रा दाइमेंशन शाहिता ए आक्षन इंतेग्राल टा आम्षन आक्षन हमिल्टन का प्रिंसिपुल अनुशारे जदी सही आक्षन जगा हम कहोचे आक्षन इंटीग्राल जरो डामेंशन एनर्जी इनर्जी इन्टु टाइम त्यार भैलुटी स्टेश्योनेरी आसे त्यवा आमे कही पह रिवा सही पाथ रहे उसी सही पर्टिकुलर डायनम सिस्टम रो मोशन पाईं आक्ष्वाल पाथ ओके कौन काउची हमिल्टन्स प्रिंसिपुल जदी कोटे डायनमिकल सिस्टम रो मोशन को आमें कॉंसिडर करुछे दीटा पॉइंट भीतरे टाइम T1 आव T2 से दीटांको पॉइंट रो पोजिशन कुशो करुछी तेवे ता सिस्टम रो मोशन पाईं इती लाइन इंटेग्राल इता सिस्टम रो मोशन रो आक्ष्वाल पाथ पाईं इता होची कॉंडिशन अक्ष्वाल आक्ष्वाण वित नस्चान रक्ष्रप्स पाईं इंट र मने को रू में रिष्ट पहलो में व्याँ बशर पाईंस्वायण Here we are extremum value here S is equal to that t 1 t 2 l d t l is the langrangen आवेलुटी कना शिवा न स्टेशनरी शिवा, what is stationery, stationery means it is extremum value, extremum value, what is the extremum value, extremum value either whether it is maxima ही पारे पा minimum ही पारे, either it is maximum और minimum किछी भेई पारे जहेतु ए action integral रवेलु स्टेशनरी किछी variation आशे जोदी सही action integral रे किछी variation आशे, किछी change आशे तामने तार variation result के दिया शिवा, जुरुवा शिवा Hence, the action integral as stationery value 0, then its variation must be 0, its variation must be 0, that is variation in that of action integral is equal to 0, this is the stationary value, when we define the actual path, according to Hamilton's principle answer, then variation over T1 to T2, L dt is equal to 0, then variation is equal to 0, this initial point or final point, this initial point, this integral value is equal to 0, this initial point is equal to 0, this initial point is equal to 0, so t1 and t2 respectively, t1 time initial point, t2 time final point point, this is fixed, variation in that of position at time t1, Q coordinate, I mean position by represent t1, right, this initial point, T1 will be 0, if the point is equal to 0, then T1 will be therefore, हम लेखिदे परिवा, variation at t1, variation t2 is equal to 0, what is del q of t, del q of t, we call the variation of the function, q of t and delta, here stands for variation shiva. here delta stands for variation symbol, from this mathematical conclusion, हमें, say particular dynamical system, motion, आक्षोल पात कु, define करतले हैं, hence, the hamilton's principle, in integral representation, integral representation, allows, to distinguish, to distinguish, the actual path, the actual path, from, the neighboring path, the hamilton's principle integral, आक्षोल सहाजरे, आमें, आक्षोल पात कु, तार नेव बरूरूरू, अथ ता पाक्षोल लागे थिवा, पात रूँ आमें, easily differentiate करी परिवा, ते बैसे, system पाईं, system पाईं, आक्षोल पात कौन हब, ताकु, hamilton's principle सहाजरे, पाई परिवा, जदी का, तार आक्षोल पात कौन ह आक्षोल पात, आप्षोल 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 आप्षोल पात, आप्षोल पात, आप्षोल पात, आप्षोल पात, आप्षोल पात, आप्षोल पात, अभी विडियो माध्य हम्रे आमें हमिल्टन स्प्रिंसिपल संपर्करे पढ़िले हमिल्टन प्रिंसिपल कौनो मत्मेटिकली उदाहरन साहचरे हमिल्टन स्प्रिंसिपल कु सोकल शो विद शेवस्फुल और इन्फिमेटिव नोर्स let me wind up the session thank you